के नफरत ना कर दिल तक साथ निभाईयो, केसे हो मेरे माइन्ट्राफ वाले भाईयो यो गाइस, आज मैं आपको फिर से माइन्ट्राफ 1.20 के लिए देने वाला हो फ्रेश सीड लेकिन गाइस में इससे पहले बात करना चाहूँगा कल की वीडियो के बारे में हो आमारे कंटेंट से काफी अलग थी, लेकिन यूनिक थी आपको जाकर एक बार ज़रूर देखने चाहिए, काफी जादा बड़िया वीडियो आई थी और भात करते आज की वीडियो की, हो तो पी 100% होईगी तो जैसे आप सीड को एंटर करोगे, आप यहापे स्पॉन होजाओगे एंड सीड आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगे, तो जाके चेक कर लेना जस्ट आपको स्पॉन पॉइंट के सामने मिल जाएगे एक निव विलेज, जो नई नई दुलन की तरह लगता है, खुबसूरत और नया एंड इसी विलेज के अंदर आपको मिल जाएगे टू ब्लेक स्मित, जो काफी जदा हम मेरे, सच में यार अंबानी भी इनके घर पानी भर जाए, पूरा मत सोचा करो यार, मैं कैरे मिनाटी नहीं हो एंड यहापे आपको मिल जाएगा रूइन पोर्जल, जो आपने आखरी साथ से गिन रहा है एंड इसी विलेच के अंदर आपको मिल जाएगे टू ब्लेक स्मित, तो चले आपको दोनों की लूट चेक करते एंड पहले ब्लेक स्मित के अंदर आपको काफी जदा पड़ यार्दोट मिल जाएगी and second blacksmith के उसके अंदर आपको मिरी जाएंगे diamonds जिनको आप इजली collect कर सकते हो बस तिन लाग रुपे खाते में जमा कर देना and इसी village के पास में आपको इन coordinates पे मिल जाएका second village जिसको आप as a tourist place भी use कर सकते हो and इसी village के पास में आपको मिल जाएका village road post जिसके help से आप इजली red पार सकते हो and उसके बाद आपको village के पास में इन coordinates पे डिग डाउन कर देना है जैसे आप उसके अंदर एंटर करोगे आप से आप पोच जाओ के diamonds और के पास जहाँ से आप इजली उनको collect कर सकते हो आपको पर इफ 5 diamonds और आपे मिल जाएंगे and उसके पास में आपको मिल जाएगी mine shaft जिसको आप इजली explore कर सकते हो and उसके बाद फिर से आपको इन coordinates पे डिग डाउन कर देना है जैसे आप उसके अंदर एंटर करोगे आपको मिल जाएगा फिर से एक diamond और जिसको आप इजली mine कर सकते हो and उसके बाद आपको विलेश के पास में इन coordinates पे डिग डाउन कर देना है जैसे आप उसके अंदर एंटर करोगे आपको आप मिल जाएगा spider spawner जिसको आप इजली आपने लिए wave farm भी बना सकते हो and उसके पास में आपको मिल जाएगा two chest तो आप दोनों chest को अच्छे से loot सकते हो जिनके अधर काफ ज़्यदा बढ़िया loot है and उसके बाद आपको spider spawner के पास से इस line को follow करना है जैसे मैं जा रहा हूँ तो आपको याप मिल जाएगा एक और spider spawner जिसको आप इसलिए अपने लिए वेफां भी बना सकते हो and उसी के साड़ में आपको मिल जाएगा two chest जिनको आप इसलिए loot सकते हो जिनके अधर काफ ज़्यदा बढ़िया loot है and उसके बाद गाईज आपको विलेज के पास में फिर से इन कोडिनिस को follow करना है and थोड़ा आगे जाने पे आपको यह आपी मिल जाएक एक treasure chest जिसके अंदर काफ ज़्यदा बढ़िया loot है जिसको आप loot सकते हो and उसके बाद गाईज पिर से आपको इसी विलेज के अंदर इन कोडिनिस पे डिक डाउन कर देना है and आपके सामने आपको इन कोडिनेट्स पे मिल जाएगा fortress जहांसे आप जिले ब्लेज रॉट कर लेट कर सकते हो and fortress के पिछे से आपको मिल जाएगा back shunt जहांसे आप जिले गोल रॉट कर सकते हो या उसको loot भी सकते हो I hope guys आज की वीडियो को पसने होगी पसने होगी लेक करने ना and कल की वीडियो की लिंक भी आपको description के अंदर बिल जाएगी तो प्लीज जार उसको भी जाके देखना तब तक के लिए बाई बाई and कमेंने मुझे बताना नेक्स वीडियो तब तक के लिए जाए सुरी रहाँ